हेलो प्रेंड्स रादी कृष्णा मैं हूं कीर्थी गोयल मैं आज आपके लिए लाई हूं लौकी का चीला इस लौकी के चीले को सभी बच्छे बहुत प्यार सिखाते हैं देखिए लौकी के चीले में क्या क्या चीजों का सितमाल किया जाता है यह हाफ वाउल मीडियम तो यह जो चीला बनेगा यह सभी बच्छों को बहुती पसंद है पर अब जब अच्छों के लिए तो हरी मिल्ची मिर्ची में खाते हैं तो आएए मैं आपको दिखाते हूं कि चीला कैसे बनाना है हमें और यह देशीगी यह चीले को सेटने के लिए पहले हम बेसन लेते हैं पहले हम बेसन लेते हैं जिसके बाद हम लेते हैं लौकी इसको अच्छे से हम बिला लेते हैं अब आजी इसमें जिस आपका चाहिए उतना पानी लेना है में ना जादा पतला रखना है ना जादा गाड़ा रखना इसको इसको हम अच्छे से फैट लेंगे अब इसमें एड करेंगे लिए शोटा कटा हुआ है धुक्त तोड़ा से वीडियो अब इसको ओन दिक्क्त अरी है क्योंकि मैं वन हैंड जो इसको निक्स कर रहे ह। इसलिए तोड़ा से वीडियो अब दिक्कत आ Telesa अब हम इसमें एड़ करेंगे जो हमने दो से तीन मिर्ची कट करके रखी है रही है जो हमने हींग लिया है और नमक अपने स्वादान शारब डाले इसको अच्छा से मिक्स कर लेंगे प्रेंस थोड़ा विजी हम इसले वीडियो में बना पहें अब वीडियो बना रहे हैं क्योंकि अभी हम सोचे थे कि अपनी लिए कुछ बनाए तो आपके साथ भी शेया करें लौकी का चीला मुझे लगता है कि आपको पसंद आएगा इसल करने कि में पेज चाहें हैंकि तवा घर्म करें ड्रब्रे ग तवार भरभी मोर्य यह चीला बलता है इसका हिल्का समेने वाइल फिर भी लगाए है यह अच्छा आता है तो अब मैं सकी पर यह यह जो बैटर हम तैया करा है चीले का यह रखेंगे इसको बड़िया तरीके से स्प्रेट कर देंगे पैला देंगे आम इसको यह जोड़ा था अजो दूब परना तो जाधे अच्छे सही है जाधे मोटा नहीं है और जाधे पतला भी नहीं है इसको उनना मोटा भो सकते हैं न बतला तो हमें ऐसे ही इसको स्प्रेट कर देने ये बन साइट से जब कोल्डन हो जाएगा थोड़ा सा उसके बाद हम इसको पल्टेंगे अब देख सकते हैं ये थोड़ा सा सिखना स्टार्ट हो गया है तो असे हम इसको चेक करते हैं ये अभी पकना स्टार्ट रहा है देख सकते हैं साइडो सोपने लगा है बड़ी असा सिखना एक दम और इस तभी की खासियत है कि यह बहुत अच्छी से चीला बना देता है अब कोई प्रॉब्लम नहीं आती है में चीला बनाने में से अब यह प्रॉब्लम नहीं अब इसको प्लेट देंगे और इक बात है फ्रेंट्स की आपको अगर चीला प्लेटने में लिक्का दाती है कि आपका चीला प्लेट ते समय टूट रहा है तो इसके लिए एक ट्रिक है कि आप पर इस चीले को पहले अच्छे से देख लेजिए कि इसका पक पक ग бал कुए या नहीं पलगें लाइक होअए मैं उसके बार क्या करते हम य चीले को इस तरीके से जDoesले हैं कि आधी अब है मनें स्प्स प्लेश करते हुँ इसके भार हम इस चीले को इस तरीके से हमारा चीला एकड़म रेड़ी है हम इसको सब करते हैं यह देखिए कितना बढ़िया चीला बनाई है और यह हमें रखिए इसमें घर पर बनी गई टामेटो एंड गार्लिक की चटनी बहुत ही यम्मी बनती है यह मैं इसकी रेसे प्यापको फेर वीडियो में शेयर करूंगी अब यह चीला बहुत ही अच्छा बन चुका है बहुत ही अम्मी है अब इस चीले को अच्छे सुझवाई करें देखिए कितना प्यारा बना है और हमारी वीडियो को सब्सक्राइब करें लाइक करें कमेंट करें जो भी पदला यह जो भी चीज़ें आपको पसंद आईए उनके बारे में में कमेंट करके प्लीज बताईए हम देखते हैं कि इसमें क्या चीज अच्छी लग रही है क्या नहीं अच्छी लग रही है क्य झाल झाल झाल